ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे आप सब? दोस्तों कभी कभी कुछ मीडिया आर्टिकल्स, न्यूज़ रिपोर्ट्स वगैरह पढ़ता हूँ तो सच में बहुत ज़्यादा चिंता हो जाती है। अभी ये वीडियो बनाने से पहले सच में मुझे अपने क्रोध पर, अपने गुस्से पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके फिर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अभी कल ही मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी, आर्टिकल, Bollywood हमारे Chhatrapati Shivaji Maharaj के इतिहास पर एक फिल्म बनाने जा रहा है Shahid Kapoor को साथ में लेकर के। और पता है उस फिल्म को डायरेक्ट कौन कर रहा है? OMG 2 के Director. OMG 2 जैसी फिल्म के Director को साथ में लेकर के Bollywood हमारे महाराज के इतिहास पर फिल्म बनाने जा रहा है। अगर मुझसे कोई पूछे ना कि भाई भारतीय सिनेमा के इतिहास की सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा हिंदू विरोधी मानसिकता की फिल्म बताओ, तो मैं निसंकोच, निसं बिना कुछ सोचे OMG 2 का नाम बता दूंगा। हिंदू विरोधी फिल्म्स की लिस्ट में सबसे ऊपर मैं OMG 2 को ही रखूंगा। श्याम सिंह रॉय या पीके जैसी फिल्में तो उससे नीचे आएंगी, क्योंकि वहाँ पर कम से कम उन फिल्मों के मेकर्स जैसे हैं वैसे सामने बताकर फिल्में बना रहे हैं। हाँ, हम हैं हिंदू विरोधी और हम अपने एजेंडा को प्रमोट कर रहे हैं अपनी फिल्मों के माध्यम से। तो ऐसे कंटेंट से उतना डर नहीं होता, क्योंकि वहाँ पर उस कंटेंट की एक पर्टिकुलर ऑडियंस है और वो पता है वो क्या प्रमोट कर रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं, तो वो उस देखते हैं। पर OMG 2 जैसी फिल्मों के मेकर्स संस्कृति का मुखौटा ओढ़ करके जो अपने घिनौने वोक और लिबरल एजेंडाज को प्रमोट करते हैं, और वो भी हमारे संस्कृति के जो सिद्धांत है उससे एग्जैक्टली अपोजिट बातें बताकर और ऊपर से संस्कृति का मुखौटा ओढ़ कर, ऐसे फिल्मों से, ऐसे फिल्मों के मेकर्स से भाई मुझे सबसे ज़्यादा डर लगता है। क्योंकि वहाँ पर वो उस ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं जो अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता में विश्वास रखते हैं, और उस ऑडियंस को टारगेट करके अपने घिनौने एजेंडास को प्रमोट करते हैं। और इसी कारण से O M G O M G 2 जैसी फिल्में, मुझे अभी भी उस फिल्म का नाम मैं लेता हूँ ना तो मुझे, मैं आपको सच में, मैं ऐसा लगे कि मैं कुछ अतिशयोक्ति बोल रहा हूँ, पर सच में अभी भी उस फिल्म का नाम सुनते ही, बोलते ही बहुत अपने आप को मैं कंट्रोल करना पड़ता है। इतनी उससे ज़्यादा घिनौनी फिल्म, एक अक्षम्य अपराध, क्या जघन्य अपराध कहूँगा मैं उस फिल्म को बनाना। और उस फिल्म के साथ में जो भी उसके एक्टर्स अभी भी मैं देखता हूँ ना तो देखने का ही मन नहीं करता सच में। ऐसा कोई सीमा नहीं है उस फिल्म में जो, और मैंने तो कहा OMG 2 के मेकर्स को जो प्रमोट करना है करे, एक नहीं हजार फिल्में बनाकर प्रमोट करो, हमारी संस्कृति को छोड़ दो।
तुम अपनी जिन सो कॉल्ड साइंटिफिक स्टडीज़, जो अलग अलग स्टडीज़ होती रहती है वर्ष भर, इनके इधर पचास लोगों पर की, उधर दस लोगों पर की, इधर तीस लोगों पर की, हाँ, होती रहती इनकी रिपोर्ट्स पब्लिश होते रहते हैं। तो उन अपनी सो कॉल्ड स्टडीज़ के नाम पर, अपने उस वेस्टर्न साइकोलॉजी के, पश्चिमी मनोविज्ञान के नाम पर अपनी फिल्में बनाओ और प्रमोट करो, खूब प्रमोट करो। फ्राइड के मनोविज्ञान पर आधारित sex education, sexual freedom, sexual liberation, जो तुमको प्रमोट करना है, हस्तमैथुन से कोई नुकसान नहीं होती, वो तो है, बहुत हेल्दी है, सामान्य और स्वस्थ प्रक्रिया, जो प्रमोट करना है करो यार। और सेक्स एजुकेशन का जो मुख्य एजेंडा, उद्देश्य जो हम पश्चिमी देशों में खुलकर देख रहे हैं, वहां पर लाखों लाखों पेरेंट्स सड़कों पर आकर के विरोध कर रहे हैं, क्योंकि बच्चों को, उनके बच्चों को जेंडर को लेकर कंफ्यूज कर दिया जा रहा है। सेक्सुअल लिबरेशन के नाम पर जो कुछ बातें एलजीबीटी को एजेंडा आदि बच्चों के सामने उनके दिमाग में डाला जा रहा है, पेरेंट्स किस प्रकार से विरोध हो रहा है, और वो अभिन्न अंग है सेक्स, सेक्स एजुकेशन का। हम्म? तो OMG 2 के मेकर्स ने भले ही वो डायरेक्टली सेक्स एजुकेशन का जो मुख्य एजेंडा है वो सामने ना रखकर दिखावटी मुखौटा ओढ़कर संस्कृति का, फिर ये हस्तमैथुन तो सामान्य और स्वस्थ प्रक्रिया है, और सामने दिखाने के लिए बस गुड टच और बैड टच हम सिखाएंगे, मुख्य एजेंडा क्या है सेक्स एजुकेशन का सबको पता है। जो जघन्य अपराध OMG 2 के माध्यम से उसके मेकर्स ने किया था, उसके लिए तो कभी मैं तो कम से कम कभी किसी भी परिस्थिति में क्षमा नहीं कर पाऊंगा। और ऐसे Director को साथ में लेकर के हमारे महाराज के इतिहास पर Bollywood फिल्म बनाने जा रहा है। सोचिए ऐसी फिल्म बनाने के पीछे की मानसिकता क्या होगी। और आप देख लीजिए खुद ही, पिछले चार पांच वर्षों में इस इंडस्ट्री ने राष्ट्रवाद के नाम पर कैसे राष्ट्रवाद का भद्दा मजाक उड़ाने वाली फिल्में बनाई है, हमारे संस्कृति और इतिहास का कैसे भद्दा मजाक उड़ाने वाली फिल्में बनाई है। पिछले हफ्ते मैंने video बनाया था, आदि पुरुष, गणपत, सम्राट पृथ्वीराज, OMG 2, ऐसी पंद्रह फिल्मों के नाम मैंने इस video में दिए हुए हैं, जिनमें निर्लज्जता के साथ में Bollywood ने राष्ट्रवाद का भद्दा मजाक उड़ाया। और सोचिए OMG 2 की फिल्म के Director को लेकर के फिल्म बना रहे हैं, उसमें क्या इतिहास वो दिखाएंगे। हमारे महाराज के इतिहास पर वामपंथियों ने बहुत सारा इतिहास को विकृत करने वाला, इतिहास के साथ छेड़छाड़ करके, तोड़ मरोड़ करके लिखा हुआ बहुत सारा ऐसा साहित्य वामपंथियों के द्वारा लिखा हुआ है, उपलब्ध है। तो क्या उस इतिहास को लेकर के Bollywood, मुझे तो शंका है भाई, मेरे मन में तो चिंता है, क्योंकि Bollywood से तो वही अपेक्षा हम कर सकते हैं कि वो अपने उस सो कॉल्ड तथाकथित सेक्युलरिज्म के एजेंडा को ही हमारे महाराज के इतिहास के आड़ में भी प्रमोट कर सकते हैं। और है ही इतिहास के साथ छेड़छाड़ किया हुआ बहुत सारा साहित्य भी उपलब्ध है वामपंथियों का। तो मेरे मन में तो कम से कम भाई ऐसे प्रोजेक्ट को लेकर चिंता ही बहुत ज़्यादा अधिक होती है। video बनाने से पहले पता है मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके, अपने क्रोध पर, अपने गुस्से पर कंट्रोल करके फिर मैं video बनाने के लिए बैठा, क्योंकि ये सब पढ़ता हूँ ना तो सच में इतनी चिंता होती कि मैं बता नहीं सकता शब्दों में। इसके साथ ही एक और प्रोजेक्ट है, Vicky Kaushal को साथ में लेकर के Chhatrapati Sambhaji Maharaj के जीवन पर Bollywood फिल्म बनाने जा रहे हैं और उस पर तो काम भी शुरू हो गया है।
और उसे डायरेक्ट कर रहे हैं लुका छुपी के Director लक्ष्मण उतेकर। देखिए, लक्ष्मण उतेकर उनकी मिमी फिल्म अच्छी थी, पसंद आई थी मुझे, मैंने उसको सपोर्ट भी किया था। लिबरल्स और वोक्स ने उसके विरुद्ध जो छाती कूटी थी उसको लेकर मैंने उनको उत्तर भी दिया था। परंतु मिमी कोई सांस्कृतिक या ऐतिहासिक फिल्म नहीं है। हाँ, लक्ष्मण उतेकर उनका संस्कृति की तरफ देखने का दृष्टिकोण क्या है वो लुका छुपी से हमें पता चलता है, और वो ऑब्वियसली गलत ही है जितना लुका छुपी को देखकर मैं समझा। हम आप हमारा लुका छुपी का रिव्यू देखिए, तो उस फिल्म को देख करके मुझे तो विश्वास नहीं है कि भाई वो हमारे Chhatrapati Sambhaji Maharaj के इतिहास को सही तरीके से प्रस्तुत कर सकते हैं। मेरे मन में तो नहीं है विश्वास। और एक और विश्वास न होने का कारण यह है, उस प्रोजेक्ट को Vicky Kaushal को साथ में लेकर के ये जो फिल्म बना रहे हैं ना, उसको Bollywood का इकोसिस्टम प्रमोट कर रहा है, ये मैंने देखा पिछले कुछ महीनों में कई सारे Bollywood के पेजेस, Bollywood Bollywood के इकोसिस्टम से जुड़े हुए बड़े बड़े जो मीडिया पोर्टल्स वगैरह है ना, वो उस फिल्म पर अपडेट्स दे रहे हैं। Vicky Kaushal को लेकर के उस फिल्म के शूटिंग से रिलेटेड अपडेट्स वगैरह भी मैंने देखे। तो Bollywood का इकोसिस्टम जिस फिल्म को प्रमोट कर रहा हो तो स्वाभाविक सी बात है, राष्ट्रवादी विचारधारा से तो उसका लेना देना तो शायद ही होगा, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि जब राष्ट्रवादी विचारधारा पर आधारित सही मायने में कोई फिल्म बनती है ना, तो उसको तो ये इकोसिस्टम इग्नोर कर देता है, वो तो उनके लिए एग्जिस्ट ही नहीं करती फिल्में। द कश्मीर फाइल्स देख लीजिए, द केरला स्टोरी देख लीजिए, वैक्सीन वॉर देख लीजिए, वो फिल्में इस इंडस्ट्री के लिए एग्जिस्ट ही नहीं कर रही थी। उनके अपडेट्स क्या आपने कहीं पर देखे? उनके पोस्टर को लेकर, टीजर को लेकर, ट्रेलर को लेकर, या जब उसकी शूटिंग चल रही थी उसके एक्टर्स को लेकर कहीं पर कोई अपडेट आपने देखा? नहीं भाई, मैंने तो नहीं देखा कम से कम। तो सही मायने में जब राष्ट्रवादी विचारधारा पर आधारित फिल्में बनती है ना, तो ये इंडस्ट्री उसको इग्नोर कर देती है। तो यहाँ पर Vicky Kaushal को साथ में लेकर के हमारे Chhatrapati Sambhaji Maharaj के जीवन पर जो Bollywood फिल्म बनाने जा रहा है, मेरे मन में तो संदेह है। और बाकी OMG 2 के Director को साथ में लेकर के जो एक और दूसरी फिल्म बना रहे हैं हमारे महाराज के जीवन पर, उसको तो सोचकर ही डर लग रहा है कि पता नहीं वो क्या दिखा देंगे। क्योंकि OMG 2 में हमने देखी ना क्या मानसिकता है Director की, और इस प्रकार की इतनी निम्न स्तर की मानसिकता के साथ में हमारे महाराज के इतिहास की तरफ कैसे देखेंगे, सोचकर भी डर लगता है कि वो क्या दिखाएंगे फिल्म में। मैं तो Bollywood से यही कहूँगा कि भाई बनाओ यार अपनी वो वोक एजेंडा वाली फिल्में बनाओ, हमारी संस्कृति को, हमारे इतिहास को छोड़ दो कम से कम। क्योंकि पिछले तीन चार वर्ष, चार वर्षों में हमने देखा राष्ट्रवाद के नाम पर कैसी भद्दा मजाक उड़ाने वाली इस इंडस्ट्री ने फिल्में बनाई है, घिनौनी से घिनौनी फिल्में। हम्म? और राष्ट्रवाद के नाम पर उसके आड़ में इनका क्या दूसरा ही कुछ चलता रहता है वो भी हमने देखा। पंद्रह फिल्मों के नाम मैंने यहाँ पर बताए हैं, ये वीडियो आप हमारा देखना। कम से कम हमारी आने वाली जनरेशन्स को छोड़ दो यार, क्यों क्यों बर्बाद करने के पीछे पड़े हुए हो हमारी संस्कृति को, हमारे इतिहास को। जय श्री राम, वंदे मातरम।